अभी तो भादो बीतेगा तो पता चल जाएगा कि कहाँ अभी पतझड़ आएगा, कहाँ भगदड़ मचेगा। अपनी पार्टी अपनी सरकार बचा ले विरोधी, यही बहुत है। वो एक विकेट गिराएंगे, हम यहाँ चार विकेट गिराएंगे।
चार विकेट गए। आप देख रहे हैं फर्स्ट बिहार में हूँ आपके साथ शैलेंद्र कुमार। देखिए हमारे साथ बातचीत करने के लिए राजद के प्रवक्ता Mritunjay Tiwari ji, bjp कह रही है कि rjd समाप्त हो जाएगी।
अब bjp rjd की चिंता कर रही है, पहले अपनी पार्टी अपनी सरकार की चिंता करे। केंद्र में तो वहाँ बैसाखी पर सरकार बनी और यहाँ भी बैसाखी पर है, तो bjp तो कम से कम इस तरह की बात नहीं करे जो अपने दम पर सरकार नहीं बना पाई आज तक, वो rjd को क्या समाप्त करेगी। अभी आगे आगे देखिए होता है क्या, भादो बीतने दीजिए, शुभ मुहूर्त आने दीजिए, और तब पता चलेगा जो हमारे विरोधी हैं उनको कि कौन बचेगा कौन नहीं बचेगा, किसमें भगदड़ होगा किसमें पतझड़ होगा। अभी कुछ बात को राज ही रहने दीजिए।
जिस तरह से भूलो ए, गोपाल मंडल जदयू के विधायक है, फिर सुर्खियों में आए, फिर उन्होंने बयानबाजी किया है, अपने सांसद को लेकर उन्होंने कहा है और भूलो मंडल को लेकर कहा कि वो तो वसूली अभियान करते हैं, सिर्फ वसूली करते हैं, हमसे जो टकराएगा धर से नीचे अलग कर देंगे।
अब देखिए अब देखिए ये jdu का आंतरिक मामला है, jdu के नेता आपस में ही सिर्फ उटवल कर रहे हैं, इस पर क्या राजनीतिक प्रतिक्रिया दी जाएगी। आज जन्माष्टमी का शुभ दिन है और उनका नाम भी गोपाल ही है, तो अब ये सब चीज़ बोलना उनकी आदत रही, उनका आदत है। अब वो पार्टी में वो आप अपने को उपेक्षित महसूस कर रहे हैं। अब क्या कह रहे हैं क्या नहीं कह रहे हैं, अपने पार्टी के नेताओं के लिए कह रहे हैं, तो ये इसमें हमारी कोई दिलचस्पी नहीं है, इस पर कोई राजनीतिक प्रतिक्रिया
चलिए देखिए, केंद्रीय मंत्री हैं, लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने tejashwi yadav का समर्थन किया। उन्होंने कहा कि पूरे देश में जातीय जनगणना होनी चाहिए।
नहीं। देखिए, tejashwi yadav जी ने एक बड़ी लकीर खींची है और सबको उस पर आना ही होगा, उस पर बात करना ही होगा, चाहे रोजगार का मामला हो, चाहे कास्ट सेंसस का मामला हो, चाहे रिजर्वेशन का मामला हो, हर मुद्दे पर ऐसे जो महत्वपूर्ण गंभीर विषय हैं, tejashwi yadav जी ने अपना स्टैंड देश की जनता, बिहार की जनता के सामने क्लियर किया है और खुली किताब की तरह उन्होंने स्पष्ट कहा है। वो मुद्दे से इधर उधर की बात ना करके सीधे, जब यहाँ बिहार में हुआ था, इसका सारा क्रेडिट श्री tejashwi yadav जी को था। आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने उस समय आदरणीय प्रधानमंत्री जी के पास जब सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल गया था मिलने मांग करने के लिए, तो आदरणीय मुख्यमंत्री जी nitish kumar जी ने कहा था कि ये श्री tejashwi yadav जी की मांग पर हम लोग आए हैं।
तो इसलिए सबको tejashwi yadav जी के मांगों का समर्थन करना ही पड़ेगा।
आप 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 तो बोल रहे हैं कि तेजस्वी प्रसाद यादव ने लकीर खींचा, मगर बिहार सरकार के मंत्री हैं nitish kumar के काफ़ी खास हैं। अशोक चौधरी ने कहा कि सरकार में हम थे, nitish kumar का ये सपना था कि पूरे बिहार के साथ साथ पूरे देश में जातीय जनगणना हो।
नहीं नहीं, देखिए, आदरणीय अशोक चौधरी जी जो बात कह रहे हैं तो ये तो सबको पता है कि आदरणीय nitish kumar जी मुख्यमंत्री थे, उन्हीं की सरकार थी, उन्हीं के नेतृत्व में सरकार थी। श्री tejashwi yadav जी जब गांधी मैदान में नियुक्ति पत्र बंटता था तो आदरणीय nitish kumar जी के लिए तालियां बजवाते थे। ये कहाँ कह रहे हैं? लेकिन सत्रह अठारह महीनों में वो सब क्यों नहीं हुआ जो tejashwi yadav जी के सत्रह महीने के कार्यकाल में हुआ? इसका ना जवाब चाहिए।
चलिए आखिरी सवाल लेंगे। लगातार भी सत्ता पक्ष हमलावर कह रहे हैं कि पतझड़ का तो मौसम खत्म हुआ, मगर अब राजनीति के तौर पर पतझड़ का मौसम चालू हो गया। rjd में बड़ी भगदड़ होने वाली है, shyam rajak से शुरू हो चुकी है।
अरे जो लोग ये सब बात कह रहे हैं उनको सावन भाद, अभी तो भादो बीतेगा तो पता चल जाएगा कि कहाँ अभी पतझड़ आएगा, कहाँ भगदड़ मचेगा।
मतलब जदयू bjp में भगदड़ मचेगा,
आगे अभी आगे आगे देखिए ना होता है क्या। अपनी पार्टी अपनी सरकार बचा ले विरोधी, यही बहुत है। राजद का जड़ इतना मजबूत है कि कोई पेड़ को हिला देने से दो चार पत्ता झड़ सकता है, लेकिन जड़ कमज़ोर नहीं हो सकता है। ये नौजवानों, किसानों, मजदूरों, गरीबों का बल है, राष्ट्रीय जनता दल है।
मतलब राजद ये जदयू और bjp में टूट होगी, पतझड़ आएंगे राजनीति के।
अरे भाई, ये आना ही है। वो एक विकेट गिराएंगे, हम यहाँ चार विकेट गिराएंगे।
चार विकेट गए। चलिए देखिए, ये हमारे साथ बातचीत कर रहे थे राजद के प्रवक्ता Mritunjay Tiwari. तमाम सवालों को जवाब दिया, तमाम खबरों के साथ बने रहे फर्स्ट बिहार से शैलेंद्र कुमार।
छब्बीस वर्षों में सत्रह हजार से अधिक डॉक्टर बना चुका बिहार एवं झारखंड के छात्रों एवं अभिभावकों के बीच सर्वाधिक विश्वसनीय एवं लोकप्रिय संस्थान गोल, नेशंस लीडिंग इंस्टीट्यूट। हमारा विश्वास गोल के साथ।